हेलो स्टूडेंट्स, आज मैथ का सब्जेक्ट पढ़ेंगे एंड लास्ट क्लास में हमने चैप्टर सिक्स डिवीजन पढ़ा था और वो हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया था। आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, chapter nine measurement. So measurement क्या होता है? जब भी हम किसी चीज़ को नापते हैं उसको हम क्या कहते हैं, मेजरमेंट करते हैं। तो नापने को हम कहते हैं मेजरमेंट। सो इसको हम अलग-अलग तरीके से करते हैं, लेंथ मेजर करना, वेट को और लिक्विड को। लेंथ को किस में मेजर करते हैं? लेंथ को हम करते हैं सेंटीमीटर्स में, मीटर्स में मेजर करते हैं। अब ये स्केल होता है, स्केल में आपके क्या दिए हुए हैं, सेंटीमीटर्स दिए होते हैं। अब स्केल में कितने सेंटीमीटर है, फिफ्टीन सेंटीमीटर्स हैं। ऐसी hundred centimetre is equal to one metre. जो सेंटीमीटर्स होते हैं are use to measure shorter length and metres to measure longer ones. तो जो सेंटीमीटर्स होते हैं वो हम छोटी चीज़ों को मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं सेंटीमीटर, और बड़ी जो बड़ी चीज़ होती है उसको हम मीटर्स में मेजर करते हैं। ठीक है, अब ऐसी वेट है, वेट किस में मेजर होता है, ग्राम्स एंड किलोग्राम्स में। सो इसमें hundred centimetre is equal to one metre, यानी वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं। और वेट में कितने ग्राम्स, थाउजेंड ग्राम्स के अंदर वन के जी होता है, वन के जी में थाउजेंड ग्राम्स होते हैं, यानी thousand gram is equal to one kilogram K G. हम इसको ऐसे लिखते हैं ग्राम्स जी एंड किलोग्राम्स को के जी। Now liquid को कैसे मेजर करते हैं? लिक्विड जैसे आप पानी, दूध वगैरह लेते हैं, उसको हम मिलीलीटर्स एंड लीटर्स में करते हैं। Litres are use to measure large large quantities of liquid and millilitres to measure smaller quantities. अब मिलीलीटर हम मेजर करते हैं, अगर आपको ग्लास में पानी वानी मेजर करना है तो वो हम किस में करेंगे, मिलीलीटर्स में। और लीटर्स में आप दूध लेते हैं, दूध का पैकेट आता है वन लीटर का, टू लीटर्स का, ऐसे वो ज़्यादा क्वांटिटी में होता है तो हम उसको लीटर्स में मेजर करते हैं। ठीक है, ये जार है, इसमें ये एम एल आपको दिए हुए हैं, कितने एम एल है, thousand M L, five hundred M L, तो thousand M L is equal to one litre. So ये आपको ध्यान रखने हैं कि हंड्रेड वन मीटर में कितने होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर, वन किलोग्राम्स में thousand grams and one litre में थाउजेंड मिलीलीटर्स। ठीक है, अब एक्सरसाइज है 9.1, आपको ये टिक करने हैं, इसमें tick the correct unit. First है length of a safety pin, ये ऑप्शंस दे रखे हैं हमें, इसमें से देखना है कि हम लेंथ जो है सेफ्टी पिन की किस में मेजर करेंगे, ग्राम, सेंटीमीटर एंड मिलीलीटर। अब इसमें से कौन सा ऑप्शन आएगा, जब लेंथ को मेजर करते हैं वो हम सेंटीमीटर में करते हैं, तो सेंटीमीटर में हम टिक करेंगे। ऐसी weight of the watermelon, weight है, वेट को किस में मेजर करते हैं, किलोग्राम, मीटर या लीटर्स में।
वेट तो होता है किलोग्राम्स में मेजर, तो यहाँ केजी पे टिक करेंगे। Capacity of water in a bucket, bucket में कितना पानी आएगा वाटर, उसको लिक्विड है वाटर, तो लिक्विड को कैसे मेजर करते हैं, लीटर्स में, तो यहाँ एल इज लीटर्स, इस पर टिक करेंगे। अब है height of a tree, height को किसमें मेजर करेंगे, किलोग्राम मीटर लीटर्स, तो ये आएगा मीटर्स में। लेंथ हो गई, लेंथ हाइट जो भी हो गई, हाइट तो मीटर्स में मेजर। ठीक है, सिंपल है, ये आपको पता लग जाएगा ये, बाकी आपने अपने आप सारे टिक करने हैं करेक्ट ऑप्शंस। नेक्स्ट पे है मेजरिंग लेंथ। अब इसमें क्या है, we use centimetres to measure short length and metres to measure long ones. ये भी पढ़ा था हमने, सेंटीमीटर हम छोटी लेंथ को मेजर करते हैं और मीटर से बड़ी लेंथ। तो hundred centimetre is one metre. So we need a bigger unit of length measure the distance between two cities, the length of a road etcetera. अब हमें जो सिटीज़ के बीच का डिफरेंस होता है, एक सिटी से दूसरी सिटीज़ में जो रोड्स को हम डिस्टेंस जो है वो किसमें मेजर करेंगे, हमें और बड़ी यूनिट चाहिए उसके लिए, उसमें क्या आ जाएगा, किलोमीटर्स। पहले सबसे छोटी यूनिट सेंटीमीटर्स, देन उससे बड़ी मीटर्स, और मीटर से बड़ी क्या है, किलोमीटर्स। तो हम रोड्स को जब भी मेजर करेंगे, किसी भी सिटीज़, एक सिटी से दूसरी सिटी हमें डिस्टेंस पता करना है तो किलोमीटर्स में डिस्टेंस होगा। वन किलोमीटर के अंदर कितने मीटर्स होते हैं, थाउजेंड मीटर्स। ठीक है, ऐसे ही किलोग्राम्स, जो ग्राम्स की यूनिट थी, ग्राम्स में कितना था, one kilogram is equal to thousand grams. So ये हमने पीछे ही पढ़ा था। ऐसे ही वन किलोमीटर में कितने होते हैं, थाउजेंड मीटर्स। तो ये वैल्यूज़ आपको याद रखनी है कि वन किलोमीटर में होते हैं thousand metres and one kilograms में थाउजेंड ग्राम्स। ठीक है, अब नेक्स्ट एक्सरसाइज है, ये भी सिंपल है, फिलअप्स है। सबसे पहले which of the following lengths are suppose to be true. तो इसमें आपको स्टेटमेंट दिया, उसमें हमें बताना है ये ट्रू है या फॉल्स है। फर्स्ट है the length of Nikhil's notebook is ten metre. अब नोटबुक की लेंथ क्या टेन मीटर हो सकती है? हम उसको किस में मेजर करते हैं, नोटबुक की तो लेंथ हम सेंटीमीटर में मेजर करेंगे, तो दिस इज फॉल्स, यहाँ लिखेंगे फॉल्स, इतनी बड़ी नोटबुक नहीं होती। नेक्स्ट है the height of a boy is one twenty centimetre. So height क्या है बॉय की, वन ट्वेंटी सेंटीमीटर है, तो ये ट्रू है, वन ट्वेंटी सेंटीमीटर बॉय की हाइट होती है, तो सेंटीमीटर में मेजर हो सकती है, तो दिस इज ट्रू।
नेक्स्ट है which of these will be in centimetres and which will in metres. अब इसमें से कौन सा मीटर और सेंटीमीटर्स में होगा? Length of your father's arm, आपके फादर की जो आर्म है, हैंड की जो लेंथ है वो किस में मेजर होएगी? मीटर और सेंटीमीटर्स में। तो सेंटीमीटर्स में होगी, मीटर्स इतना बड़ा आर्म तो होती नहीं किसी की, तो इसको हम सेंटीमीटर्स में लिखेंगे। नेक्स्ट है distance from your school to home. School से होम का डिस्टेंस किस में मेजर होगा? तो ये हम रोड्स मेजर किसमें करते हैं? किलोमीटर्स में, बट ये स्कूल से होम है, कोई सिटीज़ से नहीं है, तो हम इसको मीटर में भी मेजर कर सकते हैं और किलोमीटर्स में भी। अगर आपका पास में है स्कूल तो वो मीटर्स में आएगा, अगर दूर है तो किलोमीटर्स में, तो इसको हम दोनों में कर सकते हैं। तो मीटर्स स्लैश हम लिखेंगे किलोमीटर्स, तो ये दोनों में मेजर हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट है measure and write the length of the given lines. अब ये लाइन दे रखी है आपको दो, इन लाइंस की आपको लेंथ मेजर करनी है। कैसे? स्केल आपके पास होगा, स्केल से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से मेजर करना, ये यहाँ ज़ीरो से एंड फर्स्ट जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वहाँ पे रखेंगे, देन जहाँ पे एंड हो रही है वहाँ पे आप देखेंगे कितने सेंटीमीटर्स आ रहा है, ये एट सेंटीमीटर्स है, तो ये लाइन की लेंथ हो गई एट सेंटीमीटर, यहाँ लिखेंगे एट सेंटीमीटर्स। ऐसी नेक्स्ट ये भी आप मेजर करके यहाँ पे लिखेंगे। तो अभी आपने ये दोनों है, इजी सी एक्सरसाइज है और ये ध्यान रखनी है, इसकी लेंथ आपने याद रखनी है कि कितने मेजरमेंट होती है, मीटर्स के अंदर कितने सेंटीमीटर्स होते हैं और एक किलोमीटर्स में कितने मीटर्स होते हैं, किलोग्राम्स में कितने ग्राम्स होते हैं। ऐसे ही ये लीटर्स में भी वन लीटर में थाउजेंड मिलीलीटर्स होते हैं। तो ये सारा आपने लर्न करना है और ये एक्सरसाइज दोनों अपनी नोटबुक बुक में करनी है। Okay, thank you.